Hello students, welcome back to elitetutors। चलिए इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं Marathi का Class 10 का चैप्टर नंबर 6 दूसरे भाग का, जिसका नाम है चुडीवाला। इसका एक्सप्लेनेशन वीडियो देखने वाले हैं, जिसको लिखा है जयश्री रुईकर। तो इंट्रोडक्शन जो लिखा है वो पहले देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा पैराग्राफ है, एक बार रीड करेंगे फिर मैं उसको एक्सप्लेन करता हूँ। तो देखिए क्या लिखा है कि प्रस्तुत पाठात कुष्ठरोग्यांची वसाहत निर्माण करणारे डॉक्टर शिवाजीराव उर्फ दाजीसाहेब पटवर्धन यांच्या अमरावती येथील तपोवनामध्ये संक्रांत आणि ज्येष्ठ पौर्णिमेला कुष्ठरोगी स्त्रिया आणि मुलींना बांगड्या भरणाऱ्या अब्दुलच्या संवेदनशील वृत्तीचे वर्णन केले आहे। तो चलिए इसका क्या मतलब है कि इस पाठ में, प्रस्तुत पाठ में कुष्ठ रोगी, अभी कुष्ठ रोगी आप किसको बोलते हो? महारोग, जैसा आप देखते हो लेप्रोजीज, जिनके हाथ टेढ़े होते हैं या बहुत सारे बॉडी में उनके प्रॉब्लम्स होते हैं। तो कुष्ठ रोग्यांची वसाहत निर्माण करणारे, वसाहत मतलब उनकी वस्ती, उनकी बस्ती समझिए, मतलब समाज ने उनको धिक्कार दिया है, अपने पास नहीं रखता है। तो डॉक्टर शिवाजीराव उर्फ दाजी साहेब, इन्होंने एक वसाहत बनाया है, एक बस्ती बना दिया है। कहाँ पे? यांच्या अमरावती, अमरावती में येथील तपोवनामध्ये, मतलब तपोवन में, तपोवन भी जगह है अमरावती में, वहाँ पे उन्होंने एक वस्ती, मतलब बस्ती बनाया है। और वहाँ की बात क्या बताया जा रहा है कि वहाँ पे संक्रांत आणि ज्येष्ठ पूर्णिमेला, ऐसा जो दो त्यौहार है, दोनों भी त्यौहार है, फेस्टिवल, उसमें त्योहारों में कुष्ठ रोगी स्त्रियाँ, जो स्त्रियाँ पुरुष को छोड़ के जो स्त्रियाँ हैं और जो लड़कियाँ हैं जिनको कुष्ठ रोग हुआ है, क्योंकि वहाँ पे सब वही लोग हैं जिनको कुष्ठ रोग हुआ है, तो ऐसी स्त्रियों को, ऐसे लड़कियों को बांगड्या भरणाऱ्या अब्दुलच्या, तो एक व्यक्ति है जिसका नाम अब्दुल है, बांगड़ी वाला है, तो वो क्या करता है अब्दुल कि संक्रांत में और ज्येष्ठ पूर्णिमा में ऐसे दो दिन साल भर में जो दो त्यौहार आता है, उस दो त्यौहार में वो विजिट करता है तपोवन में अमरावती, और वहाँ पे जो स्त्रियाँ हैं और वहाँ पे जो लड़कियाँ हैं उनको वो बांगड़ी पहनाता है, भरना मतलब पहनाना। तो उस अब्दुल की संवेदनशील, मतलब उसकी जो संवेदनशील, जो सेंसिटिव, भावनाशील जो उसकी वृत्ति है, उसका जो स्वभाव है, उसका वर्णन इस पाठ में किया गया है कि कोई ऐसा नहीं करता है कि कुष्ठ रोगी इंसान को के पास जाता है, लेकिन अब्दुल दो बार जाता है और बहुत खुशी से जाता है। ऐसा भी नहीं कि वो दिल पे बोझ रख के जाता है, बहुत खुशी से, उत्साह से जाता है। तो उस अब्दुल की यहाँ पे समझिए कि आपको उनकी वृत्ति का, उनका नेचर जो है, स्वभाव जो है, उनका वर्णन किया है। और आगे क्या लिखा है कि या पाठात, इस पाठ में आपको समाज ऋण, मतलब समाज की तरफ से आपके ऊपर जो कर्जा है, ऐसा समझिए कि समाज में अगर कोई परेशानी है तो आपके लिए कर्जा है जिसको आपको उतारना है, मतलब हमें भी समाज के प्रति कुछ जिम्मेदारियों को दिखाना चाहिए। तो यही लिखा है कि या पाठात समाज ऋण या मूल्याबरोबरच, ये जो मूल्य है, वैल्यूज़ है, इनके साथ ही साथ में माणुसकीचे दर्शन ही लेखिकेने घडवले आहे। तो लेखिका जयश्री रुईकर ने ये तो समाज ऋण का जो मूल्य है, इसके साथ ही साथ इंसानियत का जो वैल्यू है उसको भी इस पाठ में दिखाया है। चलिए इस पाठ की शुरुआत करते हैं। तो देखिए क्या लिखा कि अब्बा जान आज मत जाओ ना तपोवन को। तो बेटा जो है किसका, चूड़ी वाले का, वो बोलता है कि अब्बा जान मतलब पापा आज मत जाओ ना तपोवन को, मतलब आज तपोवन को मत जाओ, तपोवन। तो ये थोड़ा सा सीन देखिए। तो आज मत जाओ तपोवन को। तो तपोवन क्या है? अमरावतीतील कुष्ठरोग्यांसाठी उभारलेले पुनर्वसन केंद्र। क्यों बेटे? तो अब्दुल कहते हैं कि क्यों बेटे, मैं क्यों नहीं जाऊँ तपोवन, तो जाने दे। तो अब ये जो है ये उनकी वाइफ बोल रही है, किसकी? अब्दुल की, कि जाने दे, जाने दे अनवर। तो अनवर उनके बेटे का नाम है और वाइफ क्या बोल रही हैं कि जाने दे, जाने दे अनवर, काही बोलून फ़ायदा आहे का? मतलब तू बोल जो रहा है कि पिताजी रुक जाइए, अब्बा जान रुक जाइए, कुछ बोलने का फ़ायदा है तो रहने दे। आजचा दिवस म्हणजे तर त्यांच्यासाठी पर्वणीच। तो उनकी वाइफ ने ये बोला कि आज का दिन तो समझ लो कि उनके लिए एक पर्वणीच दिन है, मतलब आनंदमय, मतलब एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी, मतलब उनके लिए एक ऐसा सुनहरा दिन है, किसके लिए? अब्दुल के लिए, कि आज के दिन अगर तू रोकेगा तो वो रुकने वाले नहीं हैं। एवढं काय आहे त्या तपोवनात कोण जाने। तो उनकी वाइफ बोलती कि मैं खुद कभी तपोवन के बारे में कुछ नहीं जानती हूँ, और क्या है इतना कि वो उधर जो भागे रहते हैं हमेशा, मतलब इस दिन में जो भी आज दो त्यौहार के बारे में बोला, संक्रांत और ज्येष्ठ पूर्णिमा, तो उसमें से एक त्यौहार आ चुका है जिसके लिए वो जाना चाहता है, कौन? अब्दुल। तो वही बोलते कि एवढं काय आहे त्या तपोवनात कोण जाने। अब्दुलची बायको शन्नू, तो शन्नू उनकी वाइफ का नाम है अब्दुल का। तो अब्दुलची बायको शन्नू नाराजीच्या सुरात आपल्या मुलाची समजूत काढत म्हणाली, मतलब गुस्से के सुर में और अपने बच्चे को समझाते हुए ऐसा कहा उसने। मी लवकर येईन बेटा। तो अब्दुल ने कहा कि मैं जल्दी आऊँगा बेटा। आपल्या वडिलांचे हे बोलणे ऐकून अनवर खेळायला निघून गेला। तो अपने पिताजी से ये बात सुना कि ठीक है पापा जल्दी आएंगे, अब्बा जान जल्दी आएंगे, तो वो अपना खेलने को निकल गया। आज संक्रांत, तो आज का जो दिन है जहाँ पे पर्वनी दिन, मतलब बहुत आ, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, तो आज का दिन जो है वो है संक्रांत, मतलब एक सण है, एक त्यौहार है। त्यात मंगळवार, और उसमें भी मंगलवार है। अब ये क्यों बोला जा रहा है आप देखेंगे। कितीतरी बायका बांगड्या भरायला आणि देवीच्या दर्शनाला येतील आणि आपलं दुकान बंद। मतलब अब्दुल का जो दुकान है आज वो बंद इसलिए होने वाला है क्योंकि अब्दुल जाने वाला है तपोवन को, और आज संक्रांत है, वो अब्दुल के लिए भी खास है, लेकिन आज संक्रांत है तो और उसके ऊपर मंगलवार है, जो दो एक लकी डे आ चुका है आज के दिन, जहाँ पे खास करके जितनी भी स्त्रियां हैं ज़्यादातर क्या करेंगी, चूड़ी पहनने के लिए आएंगे, और उस वक्त में अब्दुल कहीं जाने वाला है और उसकी जो दुकान रहेगी वो बंद रहेगी। तो ये लिखा है कि आज संक्रांत त्यात मंगळवार, कितीतरी बायका बांगड्या भरायला आणि देवीच्या दर्शनाला येतील आणि आपलं दुकान बंद।
रघु भैयाचा धंदा तेजीत चालणार आज। तो रघु भैया भी एक इंसान है, उनके पड़ोसी समझिए, उनका भी एक दुकान है और उनका जो धंधा रहेगा आज वो बहुत तेज़ी से चलेगा क्योंकि हमारा दुकान बंद रहेगा। आणि उद्या लगेच नवीन वस्तू येईल रघु भैयाच्या घरात। और फिर जब धंधा अच्छा चलेगा, पैसा अच्छा आएगा, तो उनके घर में कोई कोई नई वस्तु, जैसे घर के जो भी फ्रिज, टेलीविज़न जो भी होता है समझिए, ऐसे वस्तु उनके घर में ज़रूर आएंगे। आणि तुम्ही, और तुम बस तुम निकल जाओ तपोवन, दुकान बंद करो। ऐसे ऐसे मौके में भी जब दुकान बंद रहेगा तो क्या कमाई होगी। तुम्ही जाऊन बसा त्या तपोवनात, मतलब तुम जाओ वहीं रह जाओ, आओ मत, ऐसा शन्नू ने बोला। चलिए इसके आगे देखते हैं। शन्नू चुप बैठ अभी। तो अब्दुल ने बोला कि शन्नू अब चुप बैठ जा तू। एका हातात बांगड्यांची पेटी आणि एका हातात पिशवी घेऊन अब्दुलने पायात चपला सरकवला। तो अब्दुल ने एक हाथ में बांगड़ी की पेटी लिया और एक हाथ में एक थैली लिया जिसके अंदर बांगड़ी भरी थी और अपने चप्पल को पैरों से सरकाया पहनने के लिए। फिर उनकी वाइफ ने क्या बोला कि हे बघा, रस्त्यानं कोणी भेटलं तर सांगू नका तपोवनात जातो म्हणून। मतलब अब तुम जा रहे हो और अगर तुमको कोई मिला कि किधर जा रहे हो, पूछ रहे हो, पूछा किसी ने, तो ये मत बोलना कि तपोवन जा रहा हूँ। धंद्यावर परिणाम होतो त्याचा, समजलं? मतलब ऐसा अगर तुम बोलोगे तो लोग बोलेंगे अरे आज के दिन में भी ये किधर और चला जा रहा है, इसको तो लगता कोई धंधे की पड़ी नहीं है। तो आज वो जो आपका कस्टमर है आज रहेगा, कल नहीं भी आ सकता है, सोचेगा कि ये तो रहेगा नहीं मौके मौके पे, तो ये सब मत बताना। तो उससे क्या होगा कि धंद्यावर परिणाम होतो त्याचा। उनकी वाइफ ने उनको एक सलाह दिया, समजलं तुम्हाला, ऐसा उसने कहा। अब्दुल ने एक बार तिच्याकडे बघितले। तो ये सुनने के बाद अब्दुल ने एक बार उसकी तरफ देखा। तिच्या डोळ्यातला क्रोध त्याच्या परिचयाचा होता। तो उसके आंखों में, शन्नू के आंखों में जो वो गुस्सा था वो अब्दुल के परिचयाचा होता। परिचय मतलब पहचाना हुआ था, क्योंकि ऐसी देखिए यहाँ पे लिखा पण तिच्याकडे बघून, हाँ, क्योंकि ऐसा जो गुस्सा है वो बार बार का देख चुका है, इसलिए राइटर ये कहती हैं कि अब्दुल के मतलब अब्दुल ने जो गुस्सा देखा अपने वाइफ के, अपने बीवी के आंखों में, वो उसके परिचय का था, मतलब उसके पहचान का था। आगे क्या लिखा कि पण तिच्याकडे बघून आज त्याला तिचा राग आला नाही। और उस गुस्से को देखा उसने, लेकिन आज उसके उसको गुस्सा गुस्सा नहीं आया। ह-, हमेशा होता रहा होगा कि वो चिल्ला देता रहा होगा, लेकिन आज उस आंखों के गुस्से को देखने के बाद भी उसे गुस्सा नहीं आया अपने वाइफ पे। तर कीव आली, तो उसको एक कीव आया, मतलब दया हो, उसके ऊपर एक दया आया। अब्दुल बस स्टॉपवर आला। फिर अब्दुल वहाँ से निकला और बस स्टॉप पे आया। अनेक ठिकाणी उसवलेल्या स्वेटरमधून थंडी चांगलीच जाणवत होती। तो अनेक ठिकाणी मतलब बहुत जगह पे उसवलेल्या मतलब फटा हुआ, सिलाई निकालेल्या, उसका जो स्वेटर था उसमें जब हवा चलती थी तो अंदर जो कपड़ा उस पर लगती थी और उसको ठंडी पहचान में आती थी। मतलब स्वेटर बहुत जगह पे फटे हुए थे जिससे उसको ठंड लगती थी। बस आली, फिर उसके बाद क्या हुआ, बस आई। बांगड्यांची पेटी आणि पिशवी सांभाळत अब्दुल बसमध्ये चढला। तो बांगड़ी का जो पेटी है और पिशवी जो थैली है उसको संभालते हुए वो बस पे चढ़ा क्योंकि वो टूट सकती है।
अगदी खिडकीजवळ बसला और एकदम खिड़की के पास बैठा। पेटी अलगद उचलून त्याने आपल्या मांडीवर ठेवली और पेटी को उसने अलग उठाया और अपने मांडी के ऊपर रखा, अपने लैप पे रखा। गर्दीत कुणाचा धक्का लागला तर, क्योंकि गर्दी में अगर किसी का धक्का लग गया तो क्या होगा, तो फिर चूड़ी टूट सकती है। लाल हिरव्या निळ्या रंगीबेरंगी बांगड्यांकडे मोठ्या कौतुकाने त्याने बघितले। हर कलर की वो चूड़ियों को देखा था और बहुत खुश होता था कि इन्हें किसी को तो मुझे पहनाना है। बस सुरू होताच थंडगार वाऱ्याचा झोत अधिकच त्रासदायक वाटू लागला। और जब बस शुरू हुआ, स्पीड पकड़ा, तो तेज़ हवा जो है, उसका जो झोत है, उसकी जो लहर है हवे की, उससे और ज़्यादा त्रासदायक हुआ और मुझे तकलीफ़ होने लगा, क्योंकि वैसे भी मेरा जो स्वेटर था वो फटा हुआ था और ठंड तो मुझे पहले से लग रही थी, लेकिन अब तेज़ हवे से मुझे और तकलीफ़ होने लगा। अब्दुल ने मफलर कानाला घट्ट लपेटून घेतला। तो अब्दुल ने क्या किया, ये जो मफलर आप समझते रहोगे, इसका लपेटा जाता है, तो उसको उसने लपेट लिया कान कान पे, ताकि कान में हवा ना लगे, जिससे वो बीमार पड़ सकता है। फिर आगे क्या लिखा है कि जिलाधिकारी कचेरीजवळ पाऊण बस रिकामी झाली। फिर बस चलते चलते जिलाधिकारी कचेरी, ये जो जगह का नाम है, वहाँ पे उसके पास में जब रुकी तो पाउन बस रिकामी झाली, मतलब 75% लोग वहाँ पे उतर गए, ऐसे समझिए मोर देन 75%। तो ये बात क्यों बताया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा कि तपोवनाकडे कोण जातोय कशाला, क्योंकि तपोवन जो आखिरी स्टॉप होगा वहाँ पे तो कुष्ठ रोगों की बस्ती है, वहाँ पे तो कुष्ठ रोग जो जो पीड़ित लोग हैं उनकी बस्ती है, तो वहाँ पे कौन जाएगा और किस लिए जाएगा, इसीलिए ज़्यादातर लोग क्या हो गया वहीं पे उतर गए पहले ही। वही समझिए लास्ट स्टॉप था और कुछ ही लोग बचे थे। जेमतेम पाच सहाच उतारू राहिले बसमध्ये, तो लगभग पाँच से छः जो पैसेंजर थे बस वही रह गए वहाँ पे। फिर देखिए क्या लिखा है कि तपोवनाच्या त्या गोलाकार कमानीकडे, तो कमानी मतलब ये जो सेमी सर्कुलर रहता है ना, इसको कमानी बोलते हैं, तो उसकी तरफ अब्दुलचे लक्ष गेले। मतलब वो जब पहुंच रहा था तो उसका ध्यान जो है गेट के ऊपर जो ये कमानी है इसके ऊपर उसका ध्यान गया। गेल्या सहा महिन्यात केवढी फुलली आहे तिच्यावरती वेल। और पिछले जब छः महीने पहले आया था तो ऐसा इस टाइप का जो वेल होता है, क्रीपर्स जिसको बोलते हैं, तो ये उसके यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये उस पर था थोड़ा थोड़ा, लेकिन अब छः महीने में बहुत भर गया, यहाँ पे आपको नहीं दिखाई दे रहा है। आप ऐसा इमेजिन करें कि ये पूरा का पूरा जो है इससे भर चुका है। तो अब्दुल यही बोला की गेल्या सहा महिन्यात केवढी फुलली आहे तिच्यावरती वेल, मागे आलो तेव्हा जेमतेम हातभर होती। जब आया था तो हाथ के बराबर थी, अब पूरा का पूरा उसने कमानी को पूरा घेर चुका है। अब्दुल गेट जवळ आला, फिर अब्दुल गेट के पास आया आणि लहान लहान मुलींनी एकदम गलका करायला सुरुवात केली। और जो छोटी छोटी लड़कियां थी, बच्ची जो थी, उन्होंने गलका करना चालू किया, मतलब एकत्र येऊन आवाजाचा गोंधळ उडणे, मतलब जब एक जगह जमा हो जाते तो जो आवाज़ होता है ऐसा आवाज़ आने लगा। चलिए इसके आगे देखते हैं। चुडीवाला आला, चुडीवाला आला, आप ऐसा समझ सकते हो, बच्चों की आवाज़ है।
आंब्याच्या झाडाखाली असलेल्या चौथऱ्यावर अब्दुल बसला। तो एक चौथरा था, मतलब आप समझिए कि झाडाच्या बुंध्याशी बांधलेला दगडी पार, ये तो थोड़ा सा किनारे है, हो सकता है आप समझिए कि पूरा का पूरा पत्थर उसे भरा है। तो ऐसी जगह पे अब्दुल आके वहाँ पे बैठा। तो आणि क्षणातच सारा काम धंदा सोडून स्त्रियांची गर्दी अब्दुलच्या आजूबाजूला जमली। और जैसे लोगों ने देखा कि अब्दुल आ चुके हैं, तो अपनी जो काम थी उसको छोड़कर, अपना जो उनका काम धंधा था, उनका जो घर, वहाँ का जो भी काम उनको मिला था, सब छोड़ छाड़ के वो लोग आजू बाजू अब्दुल के जमा हो गए। त्या लाल रंगाच्या मला, किसी ने बोला कि वो लाल रंग का मुझे चाहिए। त्या हिरव्या मला, मुझे हरे रंग का चाहिए। चुडीवाला, देखिए ऐसा है कि त्या लाल रंगाचा मला, त्या हिरव्या रंगाचा मला, चुडीवाला, ऐसा सब आप इमेजिन करिए प्लीज़। माझ्यासाठी आरसा आणला, किसी ने बोला कि क्या मेरे लिए तुमने आरसा लाया है, आईना लाया है, मिरर लाया है। मागच्या वेळी मी सांगितलं होतं ना, मतलब किसी ने फिर ये बोला कि अरे पहले जब आए थे तो मैंने बोला था ना कि अब के आना तो फिर एक आईना लेके आना। अब्दुलच्या आजूबाजूला गर्दीच गर्दी झाली। अब्दुल के आजूबाजू में गर्दी ही गर्दी भर गई आणि गोंधळ सुरू झाला और आवाज़ का मतलब आवाज़ आने शुरू हो गए। प्रत्येकीला प्रथम बांगड्या भरायचा होत्या और सब लोग का एक ही मतलब था कि पहले मुझे पहना दो, पहले मुझे पहना दो। अब्दुल एकेकीच्या हातात बांगड्या भरू लागला। अब्दुल एक एक करके सबके हाथों में बांग बांगड़ी पहनाना शुरू किया। त्यांना हव्या तशा, और वो भी जैसा जिसकी पसंद रहेगी, त्यांच्या मनपसंत, वही चीज़। त्यांना बांगड्या भरणं म्हणजे एक दिव्यच, और उनको बांगड़ी को पहनाना मतलब वहाँ पे हमारे लिए एक दिव्यच, मतलब एक चमत्कारी समझिए, एक कठिन, क्योंकि उनके हाथ किस तरह होते हैं आप समझ सकते हो, और उनको हाथ उनको किस तरह बांगड़ी पहनाया जाएगा। पण अब्दुलला ती कला साधली होती, लेकिन अब्दुल को वो कला थी कि किस तरह ऐसे हाथों में भी मैं चूड़ी पहना सकता हूँ, वो उस अब्दुल को आता था। बांगड्या भरल्यानंतरच्या त्यांच्या चेहऱ्यावरचा आनंद अब्दुलला लाख मोलाचा वाटे। और जब बांगड़ी पहना देता था तो उनके चेहरे पे जो खुशी आती थी वो उसे लाख मोलाचा, मतलब लाखों की कीमत के से ज़्यादा उसको कीमती लगता था उनके चेहरे पे वो मुस्कुराहट। दोन तीन तास बांगड्या भरण्याचा कार्यक्रम सुरू होता, तो दो तीन घंटे चले जाते थे और दो तीन घंटे तक वो लोगों को बांगड़ियाँ पहनाता था। साऱ्या तपोवनातील ती एक आनंदाचा आणि, तो पूरे तपोवन में वो एक आनंद भरा और चैतन्याचा दिवस, एक उत्साह का दिवस होता था जिस दिन चूड़ी वाला आता था और अब्दुल आता था, मतलब चूड़ी वाला, और लोगों को क्या करता था, चूड़ी पहनाता था। आवाज, गडबड, गोंधळ, चेहऱ्यावरचा आनंद आणि हे सारे वातावरण निर्माण करणारा चूड़ीवाला। और ये जितने भी गड़बड़ गोंधळ आवाज़ जो आ रहा है इसको बना के बनाया किसने, आखिर बनाया तो चूड़ी वाले ने ने ही, और इसी वजह से बोला कि निर्माण करणारा चूड़ीवाला अब्दुल म्हणजे तपोवनातील स्त्रियांना मुलींना अगदी देवदूतासारखा वाटे, एकदम देवदूत के जैसा वो लगता था, देव के जैसा लगता था।
वर्षातून दोनदा, एक साल में दो बार, संक्रांतीला आणि ज्येष्ठ पौर्णिमेला तपोवनातील स्त्रिया चुडीवाल्याची आतुरतेने वाट पाहत पाहत। तो साल में दो दिन, साल में दो बार संक्रांति में और ज्येष्ठ पूर्णिमे में जितनी भी स्त्रियां होती थी और बच्चे जो होते थे वो बेसब्री से इंतज़ार, आतुरते से इंतज़ार, रास्ता देखते रहते थे चूड़ी चूड़ी वाले का। आणि अब्दुललाही तो आनंद बघून विलक्षण समाधान लाभे, और वो खुशी देख के अब्दुल को भी एक विलक्षण मतलब एक अनोखा ही खुशी मिलता था उसको, अलग सबसे अलग खुशी मिलता था। चलिए फिर आगे क्या लिखा कि असेच काही दिवस गेले, और ऐसा ही कुछ दिन बीतते गया, हर आ, साल दो दिन वो आता रहा। एक दिवस रघु भैया आला, एक दिन क्या हो गया, रघु भैया आया। त्याच्या हाती पोस्टमनने दिलेले पत्र होते, उसके हाथ में एक पत्र था पोस्टमैन ने जो दिया था। अब्दुल मियाँ तपोवन से चिट्ठी आई है आपको। तो उसने अब्दुल को कहा कि अब्दुल मियाँ तपोवन से आपके लिए चिट्ठी आई है, दिखाओ दिखाओ। अरे पण चिट्ठी मराठीतून आहे। तो उसने अब्दुल ने बोला कि दिखाओ दिखाओ। तो रघु भैया ने बोला कि अरे लेकिन चिट्ठी तो मराठी में लिखा है। मग वाचून दाखव ना तूच। तो अब क्या, तो तू पढ़ के दिखा। रघु भैया ने चिट्ठी मोठ्याने वाचली। तो रघु भैया ने बुलंद आवाज़ में, तेज़ आवाज़ में चिट्ठी को पढ़ा। चिठ्ठीतला मजकूर ऐकून, मतलब उसका जो टेक्स्ट है, उसका जो मैटर है, कंटेंट जो है, उसको सुनकर अब्दुल आणि शनू यांना खूपच आनंद झाला। दोनों को बहुत खुशी हुई जो उसमें लिखा था। चलिए देखते हैं क्या लिखा था कि तपोवनात होणाऱ्या संमेलनाच्या प्रसंगी अब्दुलचा खास सत्कार होणार होता आणि त्यासाठी पत्र पाठवून दाजी साहेबांनी त्याला निमंत्रण दिले होते। तो क्या लिखा कि तपोवनात होणाऱ्या सम्मेलन, तपोवन में एक सम्मेलन होना होने वाला था और वो जो इवेंट है उसमें अब्दुल को खास सत्कार करना था, उसका सम्मान करना था और उसके लिए खास करके दाजी साहब ने क्या किया था, निमंत्रण भेजा था। दोन दिवसांनीच सत्कार समारंभ होता और दो ही दिन जब लेटर पढ़ा गया उसके दो दिन बाद ही सत्कार समारंभ जो था, समा, सम्मेलन जो था वो होने वाला था। कधीही लाभणार नाही असे सत्काराचे भाग्य त्याच्या वाट्याला आले होते। मतलब पूरी ज़िंदगी में उसको ऐसा कोई समारंभ में जहाँ पे उसका खुद खास करके उसे सम्मान किया जाएगा, ऐसा सत्कार, ऐसा भाग्य उसने, ऐसा नसीब उसने कभी सोचा नहीं था। पत्र आल्यापासून तो त्याच आनंदात होता। जब से उसने पत्र सुना तब से वो बहुत खुशी में रहता था। पुन्हा पुन्हा तो स्वतःच स्वतःला विचारत होता और बार बार वो खुद ही को अपने आप से ही पूछता था, सत्कार करण्या एवढं मी काय केले आहे तपोवनासाठी। मतलब मैंने ऐसा क्या कर दिया कि लोग, वहाँ के लोग मुझे सत्कार के लिए बुला रहे हैं। और आप समझ सकते हो कि अब्दुल ने क्या किया, अब्दुल ने काफ़ी बड़ा, काफ़ी अच्छा काम किया। चलिए इसके आगे देखते हैं।
अब्दुल तपोवनात आला तेव्हा कार्यक्रम सुरू झाला। तो फिर एक वक्त वो टाइम भी आया कि अब्दुल तपोवन में आया और फिर वो कार्यक्रम शुरू हुआ, सुरू झाला होता, मतलब सुरू हो चुका था। स्टेजच्या समोर, स्टेज के सामने बाजूला मंड मांडलेल्या खुर्च्यांवर काही निमंत्रित पाहुणे मंडळी बसली होती। स्टेज के सामने फिर बाजू में कुर्सियों पे जो और भी जो पाहुने लोग थे और भी जो लोगों गेस्ट लोग को बुलाया गया था उन लोग आ चुके थे, वहाँ पे बसली होती। अब्दुलला त्यांच्याबरोबर बसायला संकोच वाटला। तो अब्दुल को भी उनके साथ में बैठाने का निर्णय किया गया था, लेकिन अब्दुल संकोच में था कि मैं छोटा इंसान हूँ और मैं ऐसे ऐसे लोगों के साथ कैसे बैठ सकता हूँ। तो तसाच उभा राहिला। तो देखिए अब्दुल उसी तरह खड़ा रह गया, नहीं बैठा वो। तेवढ्यात खुद्द दाजी साहेबांनीच त्याला बोलावून जवळच्या खुर्चीवर बसायला लावले। तो ये चीज़ देख के दाजी साहब खुद उसको बुलाया और अपने पास जो कुर्सी थी उस पर उसको बैठाया। सत्कार समारंभाच्या कार्यक्रमाला सुरुवात झाली और सत्कार समारंभ का जो कार्यक्रम है वो शुरू हुआ। सुरुवातीचे अध्यक्षांचे स्वागत वगैरह औपचारिक झाल्यावर, मतलब जो औपचारिक होता है रीति रिवाज जो शुरुआत की होती है उसको वो होने के बाद दाजी साहेबांनी बोलायला सुरुवात केली। तो अब दाजी साहब की बारी आई थी और उन्होंने शुरू किया बोलना। अब्दुल बघतच राहिला। तो जब दाजी साहब स्टेज पे खड़े हुए और बोलना शुरू किए तो अब्दुल देखता ही रह गया। चौऱ्याऐंशी वर्षांच्या वृद्धाचा ताठपणा, 84 इयर्स का उम्र और उनका जो ताठपना था, कडक असणे, एकदम स्ट्रेट, उंच सडसडीत देह, उंच सडसडीत देहयष्टी, और उंच मतलब ऊंचे और सरळ मतलब सीधे, ऐसे झुके हुए, झुके हुए भी नहीं थे, ऐसा उनका देहयष्टी था, मतलब उनका बॉडी का स्ट्रक्चर था। तेजोपुंज चेहरा, और उनका जो चेहरा था वो तेजोपुंज था, मतलब तेजस्वी, ब्राइट, चमकता हुआ चेहरा, ऐसा समझिए। गौर वर्ण मतलब गोरा चेहरा, पांढरे स्वच्छ धोतर, और जो धोतर पहने थे वो पांढरे स्वच्छ थे, मतलब सफ़ेद कलर का धोतर था। त्यावर बंद गळ्याचा कोट, और उस पे जो कोट था वो बंद गळ्याचा, बंद गळ्या मतलब बंद गले का कोट था। आणि डोक्याला केशरी फेटा, और डोक्या पे केसर का फेटा जो था, पगड़ी था। या वयात ही, मतलब ये उनकी पर्सनैलिटी के बारे में वर्णन किया गया है। या वयात ही आवाजातला खणखणीतपणा आणि खणखणीतपणा मतलब एकदम स्पष्ट उच्चार, मतलब इस उम्र में भी उनके आवाज़ों में जो उनका उच्चारण जो था एकदम क्लियर था। आणि बोलण्यातली ऐट, उनका जो रुबाब था बोलने में, कडकपणा, यामुळे अब्दुल भारावून बघत राहिला। मतलब अब्दुल अपना होश खो बैठा था कि अरे इतनी उम्र में भी इनकी पर्सनैलिटी एक लाजवाब है। दाजी साहेब बोलत होते, और दाजी साहेब बोल आ, मतलब राहिला, और अब यहाँ पे बोला कि दाजी साहेब बोलत होते। अब दाजी साहेब क्या बोले थे वो यहाँ पे लिखा कि रामानं सेतुबंधन केलं। तो दाजी साहब बोलते हैं कि राम ने सेतुबंधन किया। सेतुबंधन करने का मतलब ये कि लंका जाने टाइम समुद्र के ऊपर जो पत्थरों का रास्ता था, राम ने उसकी शुरुआत की, मतलब उसको बनाना शुरू किया, लेकिन अकेले नहीं बनाया।
पण त्यासाठी अनेकांचा हातभार लागला और उस रास्ते में मदद करने के लिए बहुत लोगों का हातभार लगा, खास करके बंदरों का। अगदी लहानशी खार, लेकिन वहाँ पे एक सब बहुत छोटी सी एक खार भी थी, स्क्विरल, गिलहरी। पण तिनं सुद्धा आपल्या शक्तीप्रमाणे सेतुबंधनाला मदत केली। तो वो छोटी भले थी लेकिन उसने अपने शक्ति के हिसाब से जो भी पत्थर था उसने भी राम की मदद की उस रास्ते को बनाने में। मतलब बोलने का मतलब है कि लोग अपनी अपनी जितनी भी ताकत थी उतनी ताकत से सेतुबंधन में मदद की। तो दाजी साहब ने भी कुष्ठ रोगी की वसाहत बनाई और उसमें लोगों ने मदद किया। तो वही लिखा कि तशीच मदत या तपोवनासाठी देणाऱ्या काही व्यक्ती आम्हाला सुदैवाने लाभल्या आहेत। मतलब ऐसा ही मदद करने के लिए तपोवन में भी आ, कुछ ऐसे जो व्यक्ति हैं जो हमारे नसीब से हमें मिले हैं। संक्रांतीला आणि ज्येष्ठ पौर्णिमेला बांगड्या भरण्याचा प्रस्ताव जेव्हा समोर आला होता तेव्हा अनेक बांगडीवाल्यांना भेटून इथं येण्याबद्दल विनंती केली। वो बोल रहे थे कि जब संक्रांति का दिन आया और ज्येष्ठ पूर्णिमे का दिन आया तो मैं बहुत लोगों के पास गया, बहुत चूड़ी पहनाने वाले लोगों के पास गया और उनसे विनंती किया कि आइए यहाँ पे तपोवन में। तो भेटून इथं येण्याबद्दल विनंती किया, मैंने रिक्वेस्ट किया, पण कुणीही माझ्या विनंतीचा स्वीकार केला नाही। लेकिन किसी ने आने से आने के लिए तैयार नहीं हुए, सब के सब इनकार करना शुरू किए। अब्दुल मियाँ ने मात्र स्वतःहून इथं, अब यहाँ पे ये समझिए कि अब्दुल मियाँ के पास गए नहीं थे दाजी साहब, वो खुद वो आए हैं यहाँ पे, तो मात्र स्वतःहून इथं येण्याचं आश्वासन दिलं। उन्होंने खुद बोला कि मैं आऊँगा, ये विश्वास उनको दिलाया दाजी साहब को। आणि दरवर्षी न चुकता, और हर साल बिगर चुकता मतलब बिगर एबसेंट हुए या बिगर भूले, अब्दुल मियाँ इथं येतात। अब्दुल मियाँ यहाँ पे आते हैं। येथील भगिनींच्या मतलब लेडीज लोग का, स्त्रियों का जीवनात आनंदाचा वर्षाव करतात। और यहाँ के जितने भी स्त्रियां हैं उनके जीवन में एक खुशी की बरसात करके जाते हैं। वर्षातले दोन दिवस तपोवनात अतिशय आनंदाचे आणि उत्साहाचे असतात। तो साल में दो दिन ऐसा आता है जो तपोवन में बहुत ज़्यादा खुशियों का और उत्साहों का दिन होता है और उसकी जो वजह है वो अब्दुल मियाँ है। कुठल्याही मोबदल्याची अपेक्षा न करता, और इसके पीछे कोई भी मोबदला मतलब कोई रिटर्न्स, कोई पैसा मिलेगा, कुछ पगार मिलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं। तो कुठल्याही मोबदल्याची अपेक्षा न करता, उसकी उम्मीद भी नहीं लगा के बैठे कि हाँ कभी ना कभी मुझे पैसा मिलेगा या कुछ फ़ायदा मिलेगा, तो ऐसा कोई उम्मीद न करता अब्दुल मियाँ न बुलावता, ना बुलाते, बुलाना भी नहीं पड़ता है, दरवर्षी येतात। तपोवनातील स्त्रिया मुलीबाळी त्यांच्या येण्याकडे डोळे लावून बसलेल्या असतात। और तपोवन की जो स्त्रियां हैं, उनकी जो वहाँ की जो बच्चियां हैं, अब्दुल मियाँ कब आ रहे हैं उसका रास्ता वो लोग देखते हैं, अपने आंखों आंखें बिछाए रखते थे। अब्दुल मियांचे हे समाज कार्य, तो अब्दुल मियाँ की ये जो समाज कार्य है, ही मानव सेवा, जो ये मानव सेवा है खरोखर फार फार मोटी है। सच में ये बहुत बड़ी बात है। आप भी समझिए कि सच में ये बहुत बड़ी बात है। कुछ लोगों के लिए कोई दिल से बिना बुलाए जाए, ये बहुत बड़ी बात है आज के ज़माने के लिए।
अनमोल आहे और जिसका कोई मोल नहीं है, कीमत नहीं है, आणि म्हणूनच आज त्यांचा सत्कार करण्याचं ठरवलं आहे। और यही वजह है कि इतने बड़े काम को देखने के बाद मुझसे रहा नहीं गया और मैंने सोचा कि इनका सत्कार करना ज़रूरी है। तेव्हा त्या सत्काराचा स्वीकार अब्दुल मियाँनी इथं येऊन करावा। और इतना बोलने के बाद अब्दुल मियाँ जब अलग दूर पे थे, बैठे थे, तो ऐसा बोलते हुए उन्होंने बोला कि और इस सत्कार को स्वीकार करने के लिए, इसको एक्सेप्ट करने के लिए अब्दुल मियाँ प्लीज़ यहाँ पे तशरीफ़ लाए, मतलब स्टेज पे आए। अब्दुल स्टेजवर चढला और अब्दुल स्टेज पे चढ़े। दाजी साहेबांनी फुलांचा गुच्छ आणि तपोवनातील लोकांनी तयार केलेली सुंदर फुलदानी। तो दाजी साहब ने फूलों का गुच्छा दिया और वहाँ पे जो फ्लावर पॉट लोगों ने तैयार किया था वहाँ की, वहाँ की स्त्रियों ने, तो फुलदानी त्याला दिली, उनको दिया गया। टाळ्यांचा कडकडाट झाला, लोगों ने ताली बजाई। अब्दुल अतिशय भारावून गेला। अब्दुल बहुत खुश हो गया, बहुत ज़्यादा खुश हो गया, इम्प्रेस हो गया ये चीज़, ये सत्कार को देख के। त्याने चटकन दाजी साहेबांच्या पायांना स्पर्श केले। उसने रहा नहीं गया, उसने तुरंत दाजी साहब का आशीर्वाद दिया, पैर पड़ा और केला। बराच उशीर झाला होता और ये पूरे कार्यक्रम को ख़त्म होते होते काफ़ी टाइम हो चुका था। अमरावतीहून आलेल्या निमंत्रित मंडळी मोटारीतून जाणार होते। और जो अमरावती से बड़े बड़े जो लोग आए थे, गेस्ट लोग और जो आए थे, वो लोग अपनी अपनी कार से आए थे और वो लोग अपने कार से जाने वाले होते, जाने वाले थे। दाजी साहेबांनी अब्दुलला त्यात बसवले। तो दाजी साहब, अब अब्दुल को लेट हो चुका था और दाजी साहब सोचे कि अब्दुल किस तरह जाएगा, तो उन्होंने उनसे कहा कि अब्दुल को भी छोड़ दो अपनी गाड़ी से। तो अब्दुल बैठ चुका था कार में। मोटार धावत होती, तो कार जो थी वो दौड़ रही थी, मतलब जा रही थी। अब्दुल विचार करत होता, अब्दुल के मन में विचार आ रहा था कि आज शन्नूला आणायला हवे होते, कि आज मुझे शन्नू को, अपने वाइफ को यहाँ पे लाना चाहिए था। तिचा गुस्सा तरी कमी झाला असता। उसका जो गुस्सा है, मतलब उसका जो नाराज़गी है, थोड़ा कम तो होता था। आकाशात अष्टमीचा चांद चंद्र हसत होता। अष्टमी का जो चंद्र है वो हंस रहा था। मतलब जब आप खुश हो तो आपके अगल बगल का जितना भी वातावरण है सब खुश होता है। तो चंद्र भी वहाँ पे हंसता हुआ अब्दुल को दिखाई दे रहा था। आकाश मेघरहित, आकाश मेघरहित हो गया था, एक भी बादल नहीं दिख रहे थे, एकदम क्लियर स्काई दिख रहा था। निळ्या नितळाईने नटले होते, मतलब एकदम स्वच्छ, मतलब नीले कलर का आकाश एकदम स्वच्छ दिखाई दे रहा था, ऐसा लग रहा था कि सजे हुए हैं। वातावरण अंतर बाह्य प्रसन्न वाटत होते। वातावरण अंदर से बाहर से ऐसा लग रहा था कि खुश है, मतलब हर एक जो फिज़ा है सब खुशी खुशी उसको महसूस हो रही थी। अंबादेवीच्या चौकात मोटर थांबली और फिर वो जगह आया जहाँ पे अब्दुल को रुकना था, उतरना था, वो है अंबादेवी चौक। तो वहाँ पे मोटार जो है, कार जो है वो रुकी। अब्दुल खाली उतरला, अब्दुल नीचे उतरा, घरी आला, घर पे भी आया। अब्दुल येताच शन्नू उठली। अब्दुल के आते ही शन्नू समझ गई और वो या उसकी आहट ने उसे उठा दिया और वो उठी। थाळीत चपाती आणि वांग्याची भाजी घेऊन तिने थाळी अब्दुल समोर ठेवली। तो थाली में, प्लेट में उसने चपाती, रोटी और वांग्याची मतलब बैगन भाजी जो थी वो उसने थाली में रख के अब्दुल के सामने रखा। अब्दुल एखाद्या अपराधासारखा मान खाली घालून जेवू लागला। तो अब्दुल अपने आप को एक अपराधी समझ रहा था, खास करके शन्नू के सामने, और इसलिए वो सर झुकाए क्या कर रहा था, चुपचाप अपना खाना जो था, जो मिला था वो खाने लगा। फिर उसने क्या पूछा कि तू नहीं खाएगी? तो उसने अपनी वाइफ को बोला कि तू नहीं खाएगी? नहीं, जी नहीं चाहता खाने को। तो उसने बोला कि वाइफ ने कि नहीं, मेरा जी नहीं चाहता खाने को। अनवर जेवला? तो उसने बोला कि अनवर खाया, जेवला, पण खिम्यासाठी हट्ट धरून बसला होता। खाया तो लेकिन खिम्या के लिए, मतलब खीमा मतलब मटनाचा कूट, मटन को बारीक बारीक करके जो डिश बनाया जाता है उसको खीमा बोलते हैं, कीमा भी बोला जाता है, लोग आप सुन सुने रहोगे। तो उसने बोला, उसकी वाइफ ने, शन्नू ने, कि हाँ अनवर खाया तो, लेकिन उसने खिम्यासाठी हट्ट, हट्ट मतलब जिद करके रखा था कि मुझे खाना है, मुझे खाना है। अब्दुलच्या हातातला घास हातातच राहिला। तो अब्दुल के हाथ में जो निवाला था वो हाथ में ही रह गया, उसने रख दिया, ऐसा समझिए, जो हाथ में से निवाला मुंह की तरफ लेके जाने वाला था उसने छोड़ दिया उसको। एकाएकी जेवणावरची इच्छाच मरून गेली। अचानक ही क्या हो गया कि खाने की जो इच्छा थी ना वो मर गई, क्योंकि जब उसने सुना कि अनवर ने नहीं खाया और खीमा के लिए भी वो हट कर रहा था। तोंडात घास घोळू लागला और मुंह में जो उसके जो निवाले थे बस उसी को घुमाने लगा वो, मतलब एक हिसाब से उसको मन नहीं करा खाने का। कितीदा सांगितलं हा धंदा सोडून दुसरा धंदा सुरू करा, पण तो उसकी वाइफ ने बोला कि कितने बार मैंने तुमको कहा कि ये धंधा छोड़ दो, इसमें हमारे पास इतने पैसा नहीं कि हम बच्चों की भी ज़रूरतों को पूरा करें, लेकिन तुम ऐसा बोला। फिर आगे देखते हैं। शन्नूचे पुढचे बोलणे अब्दुलने ऐकलेच नाही। आगे उसने क्या बोला अब्दुल ने नहीं सुना। तो चटकन उठला, वो तुरंत उठा, हात धुवून अनवरच्या शेजारी येऊन पडला और हाथ धुल के अनवर के पास गया और वहाँ बैठा। शन्नूचे बोलणे त्यातल्या शब्द शब्द त्याला पाठ होते। शन्नू क्या बोलेगी वो जानता था, उसको एक एक शब्द उसे याद था, क्योंकि हर दिन का था उसके लिए। कितीदा तरी तेच तेच ते बोलून झाले होते, क्योंकि वही चीज़ वो बार बार बोल चुकी है। नवीन धंदा, नवीन धंदा, भांडवल नको, मतलब नया धंधा। शन्नू बार बार बोलती थी नया धंधा, तो अनवर अब्दुल ये बोल रहा है कि नया धंधा, नया धंधा, क्या नए धंधे के लिए भांडवल नहीं लगता है, पैसा नहीं लगता है, पूंजी नहीं लगता है? तो भांडवल मतलब कोई भी नया धंधा शुरू करने के लिए जो इन्वेस्टमेंट लगता है वो, तो वो नहीं लगेगा। कुठून आणणार, कहाँ से लाऊंगा वो पैसा मैं? तो थोडासा जोराने पण शन्नूला ऐकायला जाईल अशा आवाजात बोला। थोड़ा जोर से बोला, पर इतना भी जोर से नहीं कि पड़ोसियों को आवाज़ आए, हाँ शन्नू को आवाज़ आना चाहिए, ऐसा जोर से बोला कि आखिर नए धंधे के लिए जो पैसा लगेगा मैं वो कहाँ से लाऊंगा। पण भांडवलापेक्षाही त्याला अब्बाजानपासून चालत आलेला हा बांगड्यांचा धंदा सोडवता सोडवत नव्हता। मतलब चलो भांडवल मतलब जो पैसा था, अगर मान लो वो कहीं से इंतज़ाम होता भी है तो भी वो नया धंधा शुरू करने के मूड में इसलिए नहीं था क्योंकि ये जो चूड़ी बेचने का, पहनाने का जो इसका बिजनेस था, ये उसके अब्बा जान से समझिए या उसके दादा जान से समझिए, ये पीढ़ी दर पीढ़ी आ रहा था और ये उसको बनाए रखना चाहता था, चलाए रखना चाहता था। तो अब्बाजानपासून चालत आलेला हा बांगड्यांचा धंदा सोडवत नव्हता, मतलब उससे छूटता ही नहीं था ये चीज़। फिर देखिए, नवरात्र संपलं होतं, नवरात्र बीत चुका था। त्यात धंदा चांगला झाला, उसमें धंधा सही अच्छा गया। लोग आता दिवाळीचा तयारीला लागले होते और अब लोग दिवाली की तैयारी में लगे हुए थे। मतलब नवरात्र बीत चुका था और उसमें धंधा भी अच्छा हुआ था, अब दिवाली का टाइम आ रहा था और लोग उसकी तैयारी में थे। रघु भैया ने दुकानाला रंग देण्याचे काम काढले होते और रघु भाई अपने दुकान को कलर करने वाले थे, उसका काम उन्होंने निकाला था। अब्दुल दुकानावर आला, अब्दुल दुकान पे आया। त्याचा चेहरा उदास दिसत होता, अब उसका चेहरा उदास दिख रहा था, मतलब काफ़ी आगे की बात बताया जा रहा। फिर रघु भैया ने त्याला आवाज़ दिला, क्यों आज दुकान नहीं खोलता? उसने बोला कि क्या आज दुकान नहीं खोलेगा? नाही रघु भैया, उसने बोला कि नहीं रघु भैया, हे तपोवनच आता दाजी साहेबांच्या हाती राहिलं नाही। मतलब अब जो तपोवन है, अब दाजी साहब की जो उम्र हो चुकी है उसके हिसाब से अब उनके हाथ में नहीं रहेगा वो। हे कळलं, ये मुझे पता पता चला जब से, हे कळलं तेव्हापासून मन नाही लागत धंदा करायला। मतलब जब से मुझे ये पता चला कि अब दाजी साहब के हाथ में तपोवन जो है वो नहीं रहेगा, तो जब से ये चीज़ मुझे पता चला है मेरा मन धंधा करने में नहीं लग रहा है। आता तपोवनाचा काय होईल रे रघु भैया, मतलब अब तपोवन का क्या होगा रघु भैया। केवढी मोठी वसाहत, इतनी बड़ी बस्ती थी, किती रोगी, कितने रोगी लोग थे वहाँ पे। आता त्यांची कशी काळजी घेतली जाईल रे, अब उनकी कौन फिक्र करेगा, कौन लेगा उनका फिक्र। आणि आयुष्याचं मोल देऊन तन मन धनानं फुलवलेली ती कर्मभूमी, जहाँ पे मतलब उन्होंने पूरा अपना जीवन बिता दिया, किसने, दाजी साहब ने अपना अनमोल वक्त दे दिया उन्होंने। तो आणि आयुष्याचं मोल देऊन मतलब अपने पूरी कीमत समझिए, अपनी पूरी लाइफ वहाँ पे लगा दिया, तन मन लगा दिया, वहाँ पे धन लगा दिया। तो वो जो कर्मभूमि है उसको सोडण्याच्या कल्पनेनं दाजी साहेबांना काय वाटलं असेल बरं। जब वो वहाँ से हटे होंगे, ये सब इतनी खबर आ चुकी थी, तो उनको कैसा लगा होगा। अब्दुल विलक्षण हळवा झाला, अब्दुल एकदम विलक्षण मतलब एकदम अलग ही और एकदम इमोशनल हो चुका था। चलिए आगे देखते हैं। देवळातल्या पहारेकऱ्याने दोनचे टोले दिले, मतलब रात का दो बज रहा था ऐसा समझिए, और उन्होंने एक सन, वो दिया, एक बेल बजाया, जो घंटा होता है वैसा बजाया, पता चल गया कि रात काफ़ी हो चुकी है। शन्नू घुरत होती और शन्नू खराटे लेते हुए सो रही थी। अनवर गाढ झोपला होता, अनवर भी एकदम गहरी नींद में सोया था। अब्दुल उठला, अब्दुल उठा अगदी हलकेच, एकदम हलके से, मतलब किसी को पता न चले। कोपऱ्यात बांगड्यांची पेटीवर ठेवलेल्या पिशवीत पिशवीतील एक एक वस्तू बाहेर काढू लागला। तो एक कोपरे में जो बांगड़ी की जो पेटी है, पेटीवर, पेटी के ऊपर जो एक पिशवी है, थैली है, उसके उसका जो एक एक वस्तु है वो उसके अंदर जो भी सामान है एक एक करके वो बाहर निकालने लगा।
पावडरचा डब्बा उसमें पाउडर का डब्बा था उसने निकाला। रुमाल था हैंकरचीफ वो निकाला। रिबिन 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 थे पिना पिन्स थे सोनेरी बांगड्या थे गोल्डन कलर की बांगड़ी थी साध्या बांगड़े सिंपल बा, बांगड़ी भी थी नायलॉनच्या बांगड्या नायलॉन की भी बांगड़ी थी ये सब वो एक एक करके निकाल रहा था। संक्रांतीला हे सारे तपोवनात नेणार होता। संक्रांति के दिन ये सब वो लेके जाने रहा था। जब उसको पता चला कि दाजी साहब ही नहीं रहेंगे तो मैं कैसे जाऊंगा क्या होगा। तिथे चुडीवाला चुडीवाला म्हणून स्त्रिया मुलीबाळी धावत धावत त्याच्याजवळ जमणार होत्या। ये सब होने वाला है फ्यूचर में ऐसा वो सोच रहा है। काही काळ तरी सारे विसरून हसणार होत्या आणि त्यांचे हसू बघून अब्दुल मनोमन सुखावणार होता। कुछ वक्त तो वो जो स्त्री है भूल जाते थे सब कुछ और खूब हंसते थे और उनको हंसता हुआ देख के अब्दुल को भी सुख मिलता था। पण आता आता सारे संपले होते लेकिन अब सब खत्म हो गया क्योंकि अब दाजी साहब नहीं दाजी साहब भी वहाँ नहीं रहेंगे। स्वतःसाठीच सारेच जगतात। तो उन्होंने बोला कि सब लोग अपने लिए ही जी रहे हैं पण दुसऱ्यासाठी जगण्यातला आनंद लेकिन दूसरों के लिए जगने में जो आनंद है वो शायद से किसी को नहीं पता। त्या आनंदाचे सुख वर्षातून फक्त दोनदाच अब्दुल अनुभवायचा। और वो जो आनंद है दूसरों की खुशी का वो आनंद साल में सिर्फ उसको दो बार मिलता था। पण आता लेकिन अब क्या होगा आता तेही मिळणार नव्हतं। अब वो भी मिलेगा नहीं। एखाद्या वस्त्राच्या एकाकी रंग उडून जावा तशी त्याची जीवनेच्छा एकाकी उडून गेली। मतलब कभी कभी कोई एक वस्त्र जो कपड़ा होता है अचानक उसका कलर उड़ जाता है तो उस तरह उसका जो जीवन इच्छा था जीवन में जो इच्छा था अचानक ही उड़ गया था। किसका? अब्दुल का। मतलब जब उसने उसको पता चला कि अब दाजी साहब नहीं रहेंगे। त्या साऱ्या वस्तूंकडे बघता बघता अब्दुलचे डोळे पाण्याने काठोकाठ भरून आले। और उस सभी वस्तु को देखते देखते क्योंकि अब शायद से उसे कोई ना बुलाए तपोवन में क्योंकि अब दाजी साहब भी उसको सम्मान देते थे दाजी साहब भी के वजह से वो जाता था या खुद से जाता था लेकिन अब उसको वो ये मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो त्या साऱ्या वस्तूंकडे जितना भी वस्तु उसने निकाला था उसको बघता बघता उसको देखते देखते अब्दुलचे डोळे पाण्याने काठोकाठ भरून आले। मतलब पूरी तरह उसका आंख जो था आंसू से भर गया। त्या तपोवनाचा परिसर विरघडत होता और उसमें घूम रहा था दिख रहा था धुंधलापन से क्या चीज़ तपोवन का पूरा परिसर। हळूहळू रात्र उतरणीला लागली होती और धीरे धीरे रात भी बीतने हो रही थी। मतलब वो रात भर तपोवन के ख्याल में ही रह गया। तो चलिए बच्चों ये पार्ट यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। चलिए मिलते हैं किसी और पार्ट में। Thank you very much.